श्रोताओं, तीन अगस्त को प्रतिवर्ष राष्ट्रीय अंगदान दिवस के रूप में मनाया जाता है, जो अंगदान के प्रति लोगों की शंकाओं को दूर कर उन्हें अंगदान जैसे नेक कार्य करने हेतु प्रेरित करता है। इस विशेष अवसर पर आइए सुनते हैं Safdarjung Hospital के department of burns and plastic surgery की Consultant और विभागाध्यक्ष Dr. Sujata Sarabahi का संदेश।
दान किया गया प्रत्येक अंग बहुमूल्य, जीवन रक्षक और एक राष्ट्रीय संसाधन है। एक व्यक्ति अपनी मृत्यु के बाद किडनी, लिवर, फेफड़े, हृदय और आंत जैसे कई अन्य महत्वपूर्ण अंगों का दान करके आठ लोगों को नया जीवन दे सकता है। यहाँ तक कि कॉर्निया, त्वचा, हड्डी और हृदय वाल्व आदि जैसे टिश्यू को दान करके भी कई लोगों के जीवन को निखारा जा सकता है। राष्ट्रीय अंगदान दिवस लोगों को अंग दान करने के लिए प्रेरित करने का एक बहुत ही मूल्यवान अवसर है। लोगों को एक नेक काम करने के लिए आगे आना और इस राष्ट्रीय प्रयास में योगदान करने के लिए प्रोत्साहित करने का यह एक सुनहरा अवसर है। ऐसी सुविधा जहां मृत व्यक्तियों की त्वचा दान की जा सकती है, उसे त्वचा बैंक कहते हैं। अभी कुछ समय पहले तक यह सुविधा महाराष्ट्र, चेन्नई, कर्नाटक, मध्य प्रदेश और उड़ीसा में ही उपलब्ध थी, लेकिन अब दिल्ली के Safdarjung Hospital में उत्तर भारत का पहला कार्यात्मक स्किन बैंक इस साल से उपलब्ध हो गया है। स्किन ग्राफ्टिंग एक बहुत ही सरल प्रक्रिया है। मृतक व्यक्ति की त्वचा मृत्यु के छह घंटे के भीतर दान की जा सकती है। त्वचा को निकालकर प्रक्रिया में लगाया जा सकता है, जिसमें के छह से सात सप्ताह लगते हैं। इसके बाद इसे इस्तेमाल किया जा सकता है। त्वचा को तीन से पाँच साल तक सुरक्षित रखा जा सकता है। यदि मरीज की त्वचा गंभीर रूप से जल गई है या क्षतिग्रस्त हो गई है और उस क्षेत्र को त्वचा के विकल्प से नहीं ढका गया है तो उनमें संक्रमण हो सकता है। त्वचा संक्रमण, त्वचा कैंसर के उपचार, त्वचा के अल्सर और धीमी गति से ठीक होने वाले या बड़े घावों के रोगियों को त्वचा ग्राफ्टिंग से लाभ हो सकता है। आज लोग अंगदान के बारे में तो जानते हैं, लेकिन त्वचा बैंक और त्वचा दान के बारे में अधिक नहीं जानते, जिसके प्रति जागरूक होने की बहुत आवश्यकता है। इसीलिए हम सभी इस दिवस को राष्ट्रीय अंगदान और त्वचा दान दिवस के रूप में याद रखें, ऐसी हमारी आशा है। धन्यवाद।
अभी आप सुन रहे थे राष्ट्रीय अंगदान दिवस पर Safdarjung Hospital के department of burns and plastic surgery की Consultant और विभागाध्यक्ष Dr. Sujata Sarabahi को।